हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई अवेयरनेस वीडियो में। जैसा कि आपको पता है, हम हफ्ते में एक या दो वीडियो तो बना ही डालते हैं, किस लिए? ताकि आपको अवेयर कर सकें आपकी डे टू डे लाइफ की चीज़ों को आपके पास लाके। जैसे आप सभी बीमार तो कभी ना कभी होते होंगे, और जैसा कि आप सबको पता है, कोरोना जो कि काफ़ी बड़ी एक महामारी चली हुई है, अभी तक चली ही हुई है, तो आप इसको ये नहीं मान सकते जा चुकी है। तो जो आपने दवाइयाँ खाई हैं, हम दवाइयाँ खाते टाइम अक्सर मिस्टेक कर देते हैं, तो क्या है वो गलतियाँ, कैसे हम उनको सुधार सकते हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, दवाइयाँ अलग-अलग टाइप्स की होती हैं। टाइप का मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि वो बीमारी के हिसाब से अलग-अलग होती हैं, लेकिन वो अपनी फॉर्मेशन के बेस पे अलग होती हैं। कुछ दवाइयाँ लंबी होती हैं, कुछ गोल होती हैं, कुछ छोटी होती हैं, कुछ किसी भी शेप की हो सकती हैं। लाइक कुछ तो आपकी जेम्स कैंडी जैसी भी होती हैं। तो आपने अक्सर देखा होगा जब घर में कोई बीमार होता है तो आप क्या करते हो? आपने देखा बच्चा छोटा है, अब छोटा बच्चा है तो क्या किया, चलो एक बड़ी गोली को ना आधा तोड़ के या एक चौथाई तोड़ के या उसको पीस करके दे दिया। तो क्या आपने सही किया? नहीं। आप किसी भी गोली को नहीं तोड़ सकते बिना प्रॉपर जानकारी के। किसी भी गोली को आप पीस के नहीं दे सकते बच्चे को, जैसे हम करते हैं चम्मच में उसको ग्राइंड करके थोड़ा सा पानी के अंदर उसको डिसोल्व करके और बच्चों को दे देते हैं, सो that कि वो उसको आराम से ले ले। बट ये तरीका बिल्कुल गलत है, और इतना गलत है कि आपको इसके भयंकर परिणाम झेलने पड़ सकते हैं, आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर बात करें बुरे एस्पेक्ट की। लेकिन अगर बात करें कि भाई नुकसान भी ना हो तो बता देता हूँ, आराम भी नहीं होगा। तो आपकी जो दवाइयाँ होती हैं टेक्निकली उनके ऊपर मार्केट से ही लाइन एक उनके ऊपर लगी होती है। तो जिस भी दवाई के ऊपर लाइन बनी होती है आप उसको तोड़ सकते हो सिर्फ दो हिस्सों में ही। किसी भी दवाई पर आपको चार या छः लाइन नहीं मिलेंगी। आपको एक लंबी अगर गोली होगी या गोल भी अगर है तो उसके ऊपर एक पतली सी लाइन उभरी हुई दिख जाएगी। तो वो एक इस बात का साइन है कि अगर आपको लगता है आपको जो सिम्टम है किसी भी डिजीज़ का, मान लो वो कम है, आपके सिर में दर्द है लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं है और बहुत कम भी नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, आप एक हाफ टैबलेट को ले सकते हो। कैसे? उस लाइन से तोड़ के। अब उस लाइन से हम क्यों तोड़ पाए इस दवाई को, और क्यों हम दूसरी गोलियां जो कि आपकी गोल होती हैं या फिर उनके ऊपर लिखा, उनके ऊपर कोई भी कुछ छपा नहीं होता या कोई लाइन नहीं बनी होती, उसको हम क्यों नहीं तोड़ते, वो भी अभी आपको पता। तो आपने क्या किया, वो गोली जो लंबी थी आपने उसको दो हिस्सों में तोड़ लिया और अपनी अ, सर दर्द या अपनी बीमारी के अकॉर्डिंग उसको हाफ डोज में ले लिया। आप ऐसा बच्चों को भी दे सकते हो, लेकिन कुछ गोलियां जो कि प्लेन होती हैं आप उनको नहीं तोड़ सकते। उसका रीज़न क्या है, उनके अंदर जो साल्ट है, देखो कोई भी दवाई है वो एक हिसाब से आपके केमिकल कंपोजिशन ही होती है, और कुछ केमिकल ऐसे होते हैं जो कंप्लीटली यूनिफॉर्मली मिक्स हो जाते हैं, और ऐसे कंपाउंड जो यूनिफॉर्मली मिक्स हो जाते हैं उनसे बनी दवाइयों को आप आसानी से तोड़कर खा सकते हो। लेकिन जो दूसरे केमिकल हैं वो कुछ ऐसे होते हैं जो कि यूनिफॉर्मली नहीं मिक्स हो पाते, तो वो एक दवाई के अंदर कंप्लीट साल्ट होता है। और अगर आप उनको आधा तोड़ देते हो तो अब ये डिपेंड करता है कि आपकी किस्मत कैसी है। अगर वो दवाई वाला हिस्सा आपने आधा ले लिया तो क्या होगा, भले ही गोली वो कंप्लीट थी लेकिन उसका दवाई की जो कंसंट्रेशन थी वो उस सेकंड हाफ में ज़्यादा थी जो आपने ली, तो तो रहेगा ठीक, क्योंकि आपको वो डोज लेनी ही थी। लेकिन अगर आप किसी बच्चे को देते हो आधी मान के, आप एक कंप्लीट गोली को आधी तोड़ कर देते हो लेकिन उसके अंदर पूरा साल्ट चला जाता है, तो उसके रिजल्ट आपको झेलने पड़ सकते हैं। तो ये आज की दो मेन जानकारी थी आपकी कि आप लाइन वाली टैबलेट को ही तोड़ सकते हो, लेकिन जो बिना लाइन वाली टैबलेट है वो तोड़नी नहीं होती। ये एक ये लगा लो कि साइन था, आप अपनी मर्जी से किसी भी मेडिसिन को तोड़ के नहीं दे सकते। अब बात आती है क्या दवाइयों को पीस कर देना ठीक है या नहीं। अब देखो, एक सिंपल सी बात है, आपको एक दवाई दी जा रही है और उसके बाद लिखा जाता है कि आप छः घंटे बाद या चार घंटे बाद दूसरी डोज लेना, तो इसका मतलब है कि उस दवाई को पेट में जाकर घुलने में और डाइजेस्ट होने में, मतलब कि आपकी पूरी बॉडी में जाने में, जहाँ तक वो बीमारी को ठीक करेगी, पहुँचने में आपको स्टैंडर्ड टाइम लगा। लेकिन जब हम बात करते हैं कि इसकी पीस करके उसको देने की, तो क्या होता है, आप उस दवाई को कहीं ना कहीं अफेक्ट कर रहे हो, मतलब कि आप उसकी वर्किंग को अफेक्ट कर रहे हो, तो क्या होगा वो, तो हर एक गोली का अपना एक टाइम पीरियड होता है कि वो इतने टाइम में बॉडी के इस इस हिस्से से गुजर के क्या करती है, अपना असर दिखाती है। लेकिन जब आप उसको फोड़ के घोल के दे देते हो तो वो आपके मुंह में डलते ही अपने केमिकल रिएक्शन स्टार्ट करना शुरू कर देती है। तो हो सकता है कि आपको उसका कोई साइड इफेक्ट झेलना पड़े। तो आज की वीडियो में बस यही था कि आपको दवाई लेते टाइम कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। तो आपको पता लगा कि आप किन दवाइयों को तोड़कर खा सकते हो, किन दवाइयों को बिना तोड़े खाना ज़रूरी होता है और ये लगा लो कंपलसरी होता है। इसके अलावा आपके कैप्सूल्स आते हैं, तो कैप्सूल्स को ये नहीं है कि आप क्या करोगे, उनके पाउडर को निकाल के चम्मच में रख के खा लोगे, नहीं, ऐसा कभी मत करना, क्योंकि इन दवाइयों के अंदर एक वर्किंग मैकेनिज्म होता है, कोई होती है स्लो रिलीजिंग, भाई धीरे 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 केमिकल को रिलीज करेंगे तब जाके आपकी बॉडी के ऊपर वो अच्छा असर कर पाएंगे, एक लिमिटेड टाइम के लिए वो काम करते हैं। लेकिन अगर आप क्या करते हो, इन दवाइयों को डायरेक्टली ले लेते हो, तोड़ के फोड़ के या कैप्सूल को खाली करके, तो वो आपको भारी नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो जानकार बने, सतर्क रहें। और इस वीडियो को अगर आपको लगे कि हाँ भाई काम की है, देखो बीमार हर कोई होता है, हर किसी के घर में दवाइयाँ खाई जाती हैं, अगर आपको किसी की एक परसेंट भी अगर चिंता है तो आप उनको ये कह सकते हो कि इस वीडियो को ज़रूर देखें, एक अच्छी जानकारी उन तक पहुंच जाएगी, आपका कुछ नहीं जाने वाला। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।